SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा दस विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय में चैप्टर नंबर आठ सजीव प्रजनन किस प्रकार करते हैं उसके बारे में अभ्यास करेंगे। प्रजनन किसे कहते हैं? तो विद्यार्थी मित्रों, सबसे सरल परिभाषा है प्रजनन की कि जिस क्रिया द्वारा, जिस प्रक्रिया द्वारा अस्तित्व में हो, जिस प्रक्रिया द्वारा अस्तित्व में हो, क्या कहा? जिस प्रक्रिया द्वारा अस्तित्व में हो वैसी जाति में से अनेक उसके जैसा ही सजीव उत्पन्न हो। जिस प्रक्रिया द्वारा अस्तित्व में हो वैसी जाति में से उसके जैसा ही सजीव उत्पन्न हो, उस क्रिया को प्रजनन कहते हैं। जिस क्रिया द्वारा अस्तित्व में हो, मतलब जिस जाति का वर्तमान में अस्तित्व है वैसी जाति में से उसके जैसा ही नया सजीव उत्पन्न हो, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रजनन कहते हैं। जिस प्रक्रिया द्वारा अस्तित्व में हो वैसी जाति में से उसके जैसा ही सजीव उत्पन्न हो, उस प्रक्रिया को प्रजनन कहते हैं। क्या कहा? जिस क्रिया द्वारा अस्तित्व में हो वैसी जाति में से उसके जैसा ही सजीव उत्पन्न हो, उस क्रिया को प्रजनन कहते हैं। मतलब एक सजीव में से उसके जैसा ही दूसरा सजीव उत्पन्न करने की प्रक्रिया। जीवंत सजीवों का अत्यंत महत्वपूर्ण लक्षण प्रजनन है। अत्यंत महत्वपूर्ण लक्षण है प्रजनन। प्रत्येक सजीव का आयुष्य मर्यादित होता है कि भाई कुछ, कोई भी सजीव एक लिमिटेड टाइम तक जीवित रहते हैं। निश्चित समय पर उस सजीव की मृत्यु होती है। सजीव की मृत्यु उससे पहले प्रजनन द्वारा वे उनके जैसे नए सजीव का उत्पन्न करते हैं। अस्तित्व में हो वैसे सजीव यह श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं और प्रजनन के द्वारा जीव सातत्य बना रहता है। प्रजनन के द्वारा जीव सातत्य बना रहता है, मतलब अपनी पीढ़ी का अस्तित्व बना रहता है और प्रजनन के द्वारा जाति का अस्तित्व भी टिका रहता है। अगर प्रजनन के द्वारा जाति प्रजनन नहीं होगा तो उसके जैसा ही नया सजीव उत्पन्न नहीं होगा और परिणाम स्वरूप वो जाति लुप्त हो जाएगी। मतलब प्रजनन के द्वारा जीव सातत्य भी बना रहता है और प्रजनन के द्वारा जाति का अस्तित्व भी टिका रहता है। मतलब ये हुए प्रजनन और उसके जो भी लाभ थे। फिर लैंगिक प्रजनन, लैंगिक प्रजनन, लैंगिक प्रजनन पद्धति द्वारा संततियों में भिन्नता की क्रिया तेजी से क्यों होती है, ये सवाल है।
एक पितृ कोशिका में से दो बाल कोशिका के निर्माण में डीएनए प्रतिकृति, एक पितृ कोशिका में से दो बाल कोशिका के निर्माण में डीएनए प्रतिकृति पहला पॉइंट और कोशिकीय संरचनाओं का सर्जन जुड़ा होता है। एक पितृ कोशिका में से दो बाल कोशिकाओं के निर्माण में डीएनए प्रतिकृति और कोशिकीय संरचनाओं का सर्जन जुड़ा होता है। डीएनए प्रतिकृति की तकनीक सदैव निश्चित नहीं होती है। ये जो डीएनए की प्रतिकृति बनती है वो टेक्निक सदैव निश्चित नहीं होती। लिंगी प्रजनन में नर और मादा प्रजनन कोशिकाओं का मिलन होता है। प्रजनन कोशिका मतलब नर प्रजनन कोशिका और मादा प्रजनन कोशिकाओं के मिलन के दौरान डीएनए प्रतिकृति में सर्जित भिन्नता का अनुगामी पीढ़ी में वहन होता है। जो प्रजनन कोशिकाओं का निर्माण होता है तब डीएनए प्रतिकृति में थोड़ी बहुत भिन्नता सर्जित हुई तो उसका वहन अनुगामी मतलब आने वाली पीढ़ी में होता है। वापस से एक पितृ कोशिका में से दो बाल कोशिका के निर्माण में डीएनए प्रतिकृति और कोशिकीय संरचनाओं का सर्जन जुड़ा होता है। ये दो पॉइंट्स जुड़े होते हैं। और डीएनए प्रतिकृति की तकनीक सदैव निश्चित नहीं होती। लिंगी प्रजनन कोशिकाओं में नर प्रजनन कोशिका और मादा प्रजनन कोशिकाओं का मिलन होता है। जब प्रजनन कोशिकाओं का निर्माण होता है तब डीएनए प्रतिकृति में थोड़ी बहुत भिन्नता सर्जित होती है, जिसका वहन अनुगामी मतलब आने वाली पीढ़ी में होता है। प्रत्येक डीएनए प्रतिकृति में नई भिन्नता के साथ साथ पूर्व पीढ़ी की भिन्नताएं भी संग्रहित होती है। मतलब पूर्व उसके पहले वाली पीढ़ी में जो भिन्नता थी वो भी संग्रहित होगी और नई भिन्नता भी आएगी। इस प्रकार वस्ती के दो सजीवों में संग्रहित भिन्नताओं की संरचना भिन्न होती है। दो या दो से अधिक एकल सजीवों की भिन्नता एकत्र होने पर संतति में नए यौगिक सर्जित होते हैं। कुछ भिन्नताएं नई आई, कुछ भिन्नताएं संग्रहित थी। मतलब दो या दो से अधिक एकल सजीवों की भिन्नताएं एकत्र होने पर संतति में नए यौगिक सर्जित होते हैं। लिंगीय प्रजनन दौरान दो विजातीय सजीव नर और मादा के भिन्नता वाले डीएनए संतति में आते हैं, इसलिए संतति में भिन्नता का सर्जन तेजी से होता है। लिंगीय प्रजनन दौरान दो विजातीय सजीव, एक नर सजीव और एक मादा सजीव के भिन्नता वाला डीएनए आने वाली पीढ़ी में आता है, इसीलिए संतति में भिन्नता का सर्जन की क्रिया तेजी से होती है। लिंगी प्रजनन करने वाले सजीवों में प्रत्येक पीढ़ी में गुणसूत्रों की और डीएनए की मात्रा निश्चित बनी रहती है। कैसे? तो इस प्रश्न का उत्तर दो। हमें पता है मनुष्य में 46 गुणसूत्र होते हैं। लिंगी प्रजनन करने वाले सजीवों में प्रत्येक नई पीढ़ी में दोनों पितरों के डीएनए की नकलें संग्रहित होती है। दोनों पितृ मतलब कौन से? एक मातृ और एक पिता। लिंगी प्रजनन करने वाले सजीवों में प्रत्येक नई पीढ़ी में दोनों पितरों के डीएनए की नकल संग्रहित होती है, इसलिए प्रत्येक नई पीढ़ी में डीएनए की मात्रा पितृ से दो गुनी होनी चाहिए। माता का डीएनए और पिता का डीएनए दो गुनी होनी चाहिए। क्या किया? लिंगी प्रजनन करने वाले सजीवों में प्रत्येक नई पीढ़ी में दोनों पितृ के डीएनए की नकल संग्रहित होती है, इसीलिए प्रत्येक नई पीढ़ी में डीएनए की मात्रा पितृ से दो गुनी होनी चाहिए, परंतु ऐसा होता नहीं है, क्योंकि लिंगीय प्रजनन लिंगीय प्रजनन करने वाले सजीवों में, लिंगीय प्रजनन करने वाले सजीवों में जब प्रजनन कोशिकाओं का निर्माण होता है तो अर्धसूत्री विभाजन होता है, बराबर, और इसलिए गुणसूत्रों की संख्या भी आधी हो जाती है। मतलब पाप पिताजी के 46 गुणसूत्र में से 23 गुणसूत्र ही आएंगे और माता के 46 गुणसूत्र में से 23 गुणसूत्र ही आएंगे। ऐसा होता नहीं है, क्योंकि लिंगीय प्रजनन करने वाले सजीवों में जब प्रजनन कोशिका का निर्माण होता है तब अर्धसूत्री विभाजन होता है, इसीलिए गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। इस प्रकार सजीवों के वानस्पतिक या दैहिक कोशिकाओं की तुलना में डीएनए की मात्रा भी आधी हो जाती है। इसमें अर्धसूत्री विभाजन प्रकार के कोशिका विभाजन का महत्वपूर्ण योगदान है। अगर अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता तो आने वाली पीढ़ी में दो गुना जाता। इसलिए दो पितृ नर और मादा की प्रजनन कोशिका जिसमें गुणसूत्रों की संख्या और डीएनए की मात्रा आधी होती है, मतलब पिता के 46 में से 23 ही जाएंगे और माता के 46 में से 23 ही जाएंगे। जब वे जब लिंगीय प्रजनन करते हैं तब फलितांड बनता है। फलितांड में 23 पिता के होंगे और 23 माता के होंगे, मतलब आने वाली पीढ़ी में भी कितने जाएंगे, 46, ठीक है। और जो गुणसूत्रों की संख्या और डीएनए की मात्रा पितृ जितनी होती है। यहाँ पर मैंने एक चार्ट द्वारा बताया है, मादा मतलब मा, स्त्री में 46 होते हैं, नर में 46 होते हैं। अर्धसूत्री विभाजन होगा तो यहाँ पर तेईस अंडाणु, यहाँ पर तेईस शुक्राणु प्रजनन कोशिका के साथ आधे आधे हो जाते हैं, और फलन होगा तो तेईस प्लस तेईस फोर्टी सिक्स, मतलब फलितांड में भी संख्या कितनी होगी, मनुष्य जितनी संख्या होगी। प्रजनन कोशिका के प्रकार और उनकी लाक्षणिकता। प्रजनन कोशिका के प्रकार है दो प्रकार है, एक नर प्रजनन कोशिका और दूसरी है मादा प्रजनन कोशिका। नर प्रजनन कोशिका और मादा प्रजनन कोशिका। अत्यंत सरल संरचना वाले सजीवों में दोनों प्रजनन कोशिका के आकार और आयतन में कोई लंबा अंतर होता नहीं है, वे समान आकार के भी हो सकते हैं, परंतु थोड़ी बहुत लाक्षणिकता भिन्न है। जो नर प्रजनन कोशिका आयतन में छोटी और प्रचलनशील होती है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना उसको प्रचलन कहते हैं। ये आयतन में बड़े होते हैं और पोषक द्रव्य वाले होते हैं, और इन्हें हम नर प्रजनन कोशिका को शुक्राणु या तो शुक्र कोशिका कहते हैं, मादा प्रजनन कोशिका को अंडाणु या तो अंड कोशिका कहते हैं। ये छोटे और प्रचलनशील, ये बड़े और पोषक द्रव्य सभर है। इन्हें शुक्राणु या शुक्र कोशिका कहते हैं, इन्हें अंडाणु या अंड कोशिका कहते हैं। धन्यवाद विद्यार्थी मित्रों। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और इस SIDDHI HINDI VIDYALAYA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। धन्यवाद।